जैसे ही आप लोग अपने नंबर से gb whatsapp पे लॉगिन होते हो, यहाँ पर आपको you need the official WhatsApp to login वाली समस्या आ जाती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग उसी नंबर से gb whatsapp में कैसे लॉगिन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग उसी नंबर से gb whatsapp में लॉगिन हो सकते हो। कैसे होंगे चलिए उससे मैं आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करनी है, आपको ऑफिशियल व्हाट्सअप को डाउनलोड करनी है। आप लोग कहेंगे कि भाई मैं तो gb whatsapp का इस्तेमाल करूँगा तो ऑफिशियल व्हाट्सअप डाउनलोड क्यों करूँ। देखिए, जैसा मैं आपको कह रहा हूँ आप लोग वैसा करो, आपके फ़ोन में hundred percent G B WhatsApp open होगा। तो यहाँ से आपको क्या करनी है, प्ले स्टोर को ओपन करके व्हाट्सअप को सर्च करेंगे। व्हाट्सअप सर्च करेंगे, सबसे टॉप में आ जाएगी व्हाट्सअप मैसेंजर। तो सबसे पहले व्हाट्सअप मैसेंजर को डाउनलोड करेंगे। अब डाउनलोड करने के बाद इसे यहाँ से ओपन कर लेंगे। अब जो नंबर पे आपको प्रॉब्लम आ रही है उस नंबर को यहाँ व्हाट्सअप मैसेंजर में लॉगिन करेंगे, ना कि gb whatsapp में। आपका gb whatsapp open होगा, लेकिन पहले अपना नंबर यहाँ पे व्हाट्सअप में लॉगिन करें। मैंने यहाँ पर अपना नंबर डाल दिया हूँ और मैं आपको नंबर भी दिखा रहा हूँ ताकि आपको यकीन हो कि हाँ वीडियो रियल है, फेक नहीं है, क्योंकि ये नंबर यहाँ पर भी आपको दिखेगा और gb whatsapp में भी दिखेगा। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से ओटीपी का रिक्वेस्ट करता हूँ। और जिस प्रकार से मैं आपको कर रहा हूँ आपको वैसे ही करना है, तभी जाकर यहाँ से आप लोग अपने फोन में gb whatsapp को लॉगिन कर पाओ। ओटीपी डालने के बाद यहाँ से आपको वेरीफाई कर लेना। वेरीफाई हो जाने के बाद यहाँ से सिंपल आपको नेक्स्ट कर लेनी है और यहाँ से स्किप करके यहाँ से अपने ऑफिशियल व्हाट्सअप को ओपन कर लेनी है। ऑफिशियल व्हाट्सअप ओपन हो जाने के बाद यहाँ से आप लोग gb whatsapp का इस्तेमाल कर पाओगे। कैसे करेंगे चलिए उससे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से देखिए, ये रहा मेरा व्हाट्सअप, यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, ये व्हाट्सअप रहा, ये व्हाट्सअप ओपन हो गया, ठीक है। अब व्हाट्सअप ओपन होने के बाद मैं आपको अपना gb whatsapp open करके दिखाऊंगा, तो आप लोग भी ऐसे ही करना। देखो, सबसे पहले अब आपको क्या करनी है, आपको अपने फोन के gb whatsapp को ओपन करनी है, या आप जो व्हाट्सअप का इस्तेमाल करते हैं उसे ओपन करनी है जिसमें दिक्कत आ रही है, और यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फोन नंबर मांगा जाएगा कि आप किस फोन नंबर से लॉगिन होना चाहते हो, लेकिन यहाँ पर आपको अपना फोन नंबर नहीं देना है। फोन नंबर दोगे तो वहां पर you need the official WhatsApp वाली समस्या आ जाएगी। तो आप लोग यहाँ पे लॉगिन कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे ऊपर मिलता है थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे मिलेगा आपको लिंक एज कंपेनियन डिवाइस, आप लोग इस पर क्लिक करना। और यदि आपके यहाँ पे ये वाले ऑप्शन ना आए तो आप लोग क्या करना, अपने व्हाट्सअप को अपडेट कर लेना। व्हाट्सअप को अपडेट कैसे करेंगे उसका लिंक यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, Telegram का लिंक, Telegram पे ज्वाइन हो जाना, वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिल जाती है। अब देखिए यहाँ पे ये क्यूआर कोड ओपन हो चुका है, तो आपको क्या करना है, देखिए इसको बीच से मिनिमाइज करना है और पहले व्हाट्सअप को ओपन करना है। और व्हाट्सअप ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और लिंक डिवाइस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इस पे क्लिक करेंगे। और गाइस बहुत किसी के यहाँ पे क्यूआर कोड लिंक नहीं होता है या स्कैन नहीं हो पाता, उसकी क्या समस्या आती है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आपको यहाँ पे क्या करनी है, जैसे कि देखिए आप लोग जब इसका यहाँ से स्कैन करोगे तो ये क्यूआर कोड हमेशा चेंज होते रहता है चार से पांच सेकंड के अंदर, यानी कि यहाँ पर आपको बहुत जल्दी से काम करना होगा, तभी जाकर आप लोगों के यहाँ पे gb whatsapp open होगा। तो फटाफट आपको चार से पांच सेकंड के अंदर सारे प्रोसेस को करनी होगी। अब यहाँ से आपको क्या करनी है कि gb whatsapp में जो क्यूआर कोड आएगी उस क्यूआर कोड को यहाँ से फोटो खींचना है दूसरे फोन से, और दूसरे फोन से फोटो खींचने के बाद आपको फटाक से यहाँ से व्हाट्सअप को ओपन करनी है, लिंक के डिवाइस पे क्लिक करनी है और यहाँ पर आपको अपने मोबाइल का पासवर्ड डालना है। मोबाइल का पासवर्ड डालने के बाद जो कैमरा ओपन होगा उससे यहाँ से तुरंत क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है। और आपको ये प्रोसेस बहुत फास्ट करनी होगी, तभी जाकर यहाँ से आपके व्हाट्सएप में यहाँ पे क्यूआर कोड स्कैन हो पाएगा और यहाँ पे आपका व्हाट्सअप लॉगिन हो जाएगा gb whatsapp.
में। और यहाँ पे बहुत लोगों को समस्या क्या आती है कि यहाँ पे क्यूआर कोड नॉट लिंक्ड बताता है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा, आपको बहुत फास्ट करना होगा, तुरंत क्यूआर कोड का फोटो क्लिक करना है और फोटो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से स्कैन करना है। अब मैं आपको दिखाऊं, यहाँ से मैं gb whatsapp को ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखिए लोडिंग योर चैट्स आ रहा है। बहुत किसी के फोन में यहाँ पे लोडिंग योर चैट्स का प्रॉब्लम आता है। यदि आपके फोन में भी ये समस्या है तो आपको कुछ नहीं करना। देखिए आपको क्या करना है, ना बैक करना, आपको बैक भी नहीं और ना ही बीच से मिनिमाइज करना। तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे जो मिलेगा लास्ट में ये वाला, आपको इस पर क्लिक करना है और बैकग्राउंड से यहाँ से gb whatsapp को ऐसे हटा देना है। gb whatsapp को मैंने हटा दिया। अब देखिए मैं gb whatsapp को ओपन करता हूँ तो यहाँ से ये gb whatsapp open हो गया। जैसे कि देख पा रहे हैं सारा चैट यहाँ पे भी दिख रहा है। ये रहा देखिए gb whatsapp रहा और यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये रहा व्हाट्सएप ऑफिशियल व्हाट्सएप और ये रहा gb whatsapp। मैं व्हाट्सएप पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से बैक होकर दिखाता हूँ। देखिए ये सारी सारी चैट्स है यहाँ पे और यहाँ पे ऐसा कुछ है। और यहाँ पे मैं दिखाऊं gb whatsapp को ओपन करता हूँ और यहाँ पे देखिए सारी चीजें आ चुकी है। इस प्रकार से आप लोग व्हाट्सएप वाली सारी चीजें gb whatsapp में कर सकते हो। लेकिन हाँ, यहाँ से आप लोग gb whatsapp में यहाँ से क्या कहते हैं स्टेटस को नहीं लगा पाओगे। यहाँ से आप लोग स्टेटस को नहीं लगा पाओगे, आप लोग ऑफिशियल व्हाट्सएप से ही स्टेटस को लगा पाएंगे। और बहुत लोग पूछते हैं कि मैं क्या ऑफिशियल व्हाट्सएप को डिलीट कर दूं, तो नहीं, आपको ऑफिशियल व्हाट्सएप को डिलीट नहीं करनी होगी। इसके साथ ही ये वाला जो यहाँ पे आपका gb whatsapp open हुआ वो सिर्फ चौदह दिन के लिए आपके फोन में रहेगा। चौदह दिन के बाद फिर से यहाँ से आपके व्हाट्सएप ये लॉगआउट हो जाएगा और लॉगआउट होने के बाद फिर से आपको यही प्रोसेस करना है, फिर से क्यूआर कोड को दूसरे फोन से फोटो क्लिक करना है और फोटो खींचने के बाद आपको यहाँ से स्कैन करना है, तो ये वाली समस्या यहाँ से हट जाएगी और यहाँ पे आपका लॉगिन हो जाएगा। इस प्रकार से आप लोग gb whatsapp में सेम नंबर से लॉगिन कर पाओगे। और मैं आपको यहाँ पे लास्ट में नंबर भी दिखा देता हूँ, जो शुरू में मैंने आपको नंबर दिखाया था, क्योंकि बहुत लोग कहेंगे वीडियो आपने एडिट कर दी है। यहाँ से मैं दिखाऊँ, सेटिंग में जाता हूँ और प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखेंगे वही नंबर है nine one five three zero five nine five seven one. और यहाँ से मैं आपको व्हाट्सअप को ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ से मैं सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे नंबर देखेंगे nine one five three zero five nine five seven one, same number है। और इस प्रकार से आप लोग लॉगिन हो सकते हो। और वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आप लोग अपने फोन में अपने व्हाट्सएप को लॉगिन कर पाएंगे। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप लोग वीडियो तो देखते हो लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना और सभी दोस्तों के पास शेयर कर देना जिनको जिनको ये वाली समस्या आ रही थी।